HTML और CSS को यूज़ करके हम लोग एक कॉन्टैक्टर्स फॉर्म क्रिएट कर रहे थे। इसके डेटा को गूगल के excel के शीट के ऊपर स्टोर करना है और इसके डेटा को HTML के वेब पेज के ऊपर हम डिस्प्ले करा सकते हैं। इतना काम हमने अब तक यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने इस सीरीज़ को फॉलो अप नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप लिंक लेकर के कंप्लीट प्लेलिस्ट को यहाँ पे जा करके देख सकते हो। आज के वीडियो के अंदर हम लोग इसको एक स्टेप और आगे लेकर के चलेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऑल राइट, सो ये सारा कुछ काम हमने कंप्लीट कर लिया, वो आपने देखा अब तक जितना हमने फॉलो अप किया उसके अकॉर्डिंग। अब यहाँ से मैं कुछ फिल करूँगा तो वो मेरे excel के शीट के ऊपर जा कर के स्टोर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और excel के शीट के ऊपर से हमने उसको अपने HTML के वेब पेज के ऊपर बुला लिया, यहाँ भी ठीक है। अगर आप एक चीज़ नोटिस करोगे तो ये जो ऑनलाइन यहाँ पे स्टोर हो रहा है वो काम आपका ऑनलाइन हो रहा है, फेच कराने का काम आप ऑफलाइन कर रहे हो अपने कंप्यूटर पे। तो ये वाला जो काम है वो ठीक है, लेकिन ये जो है ना, ये फॉर्म आपके कंप्यूटर तक लिमिटेड है। अब ऐसा तो है नहीं कि मैं बैठ के खुद ही एंट्रीज पास करता रहूँगा, अगर ऐसा ही रिक्वायरमेंट है तो वेल एंड गुड है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि पूरी दुनिया से इसे कोई भी देख सके, मेरे फॉर्म के ऊपर एंट्रीज पास कर सके। मेरा कोई इवेंट हो रहा है, कुछ रजिस्ट्रेशन हो रहा है, तो मैं उन बच्चों को बोलूँ रजिस्टर करो और मैं यहाँ पे आकर के उस डेटा को अपने पास रिट्रीव कर लूँ। तो अब हम यहाँ पे ये देखते हैं कि कैसे इस फॉर्म को हम लोग यहाँ पे ऑनलाइन लेकर के आएंगे डोमेन एंड होस्टिंग के ऊपर, ताकि पूरी दुनिया से कोई भी इसे देख सके और इसके अंदर एंट्रीज जो है वो पास कर सके। अब इसे ऑनलाइन लेकर के आने के लिए मैं यहाँ पे DomainRacer का यूज़ करने वाला हूँ। किसी भी तरीके की वेबसाइट को बनाने के लिए और उसे ऑनलाइन लेकर के आने के लिए कम से कम दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। एक होता है डोमेन नेम, दूसरा होता है होस्टिंग। डोमेन नेम होता है नाम, पहचान, आइडेंटिटी, जैसे Google dot com, Facebook dot com, YouTube dot com. हमारे केस में यहाँ पे DomainRacer dot com. Hosting होता है आपका स्टोरेज प्लेस, जहाँ पे आप अपने वेबसाइट की सारी फाइलों को स्टोर करके रखोगे। तो अगर आप DomainRacer डॉट कॉम पे आओगे तो आप इन सारे ही सर्विसेज को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। DomainRacer डॉट कॉम पे आने के बाद आपको यहाँ से जाना है web hosting के ऊपर। यहाँ पे आप रीड आउट कर सकते हो। DomainRacer आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure S S D disk space, S S L certificate आपको फ्री मिल जाता है, सिक्योर्ड एंड ट्वेंटी टाइम्स आपका सर्वर फास्ट रहने वाला है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से, जिसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक G B S S D की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान में आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है, जिसकी हेल्प से आप अपने वेबसाइट की एसईओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से DomainRacer डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो। अगर ये पूरा का पूरा सीरीज़ आपने सिर्फ सीखने के मोटिव से किया है तो आपको ज़्यादा खर्चने की ज़रूरत नहीं है, आप बेसिक की तरफ जाए, बहुत ही कम प्राइस में आपका काम हो जाएगा। बट अगर आपका रियल में कोई इवेंट है, आप डेटा स्टोर करना चाहते हो और आपकी रियल लाइफ की एक website है, तो मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगा हो सके तो सारी चीज़ें अनलिमिटेड की तरफ जाओ, कम से कम हो सके तो पर्सनल की तरफ आप ज़रूर जाए। मैं करंटली यहाँ सिल्वर की तरफ जा रहा हूँ, जिसके अंदर मैं तीन website को होस्ट कर सकता हूँ। ड्यूरेशन को सेलेक्ट करके यहाँ मैंने व्यू मोर के ऊपर क्लिक किया। यहाँ से आपको अपने लिए एक डोमेन नेम सेलेक्ट करना है, डॉट कॉम डॉट इन जिसकी रिक्वायरमेंट है वो सेलेक्ट करें और चेक पे क्लिक करें। एक बार ये अवेलेबल हो जाता है तो नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू करें, डिटेल्स को रीड आउट करके अगेन कंटिन्यू करें, कंटिन्यू करें, अपने होस्टिंग प्लान को चेक करें, डोमेन नेम को चेक करें एंड चेकआउट के ऊपर क्लिक करें। चेकआउट पे क्लिक करने के बाद जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, अपना अकाउंट क्रिएट करते हो, वही चीज़ें आपको यहाँ भी करना है। अपने बेसिक डिटेल प्रोवाइड करें, एक ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करें, एक पासवर्ड जनरेट करें और अपने ऑर्डर को यहाँ से कंप्लीट करें। एक बार आप इस प्रोसेस को पूरा कर लेते हो तो आप आ जाओगे मेन पेज पे। यहाँ से आपको जाना है लॉगिन के पेज के ऊपर और ऑर्डर कंप्लीशन के टाइम पे जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने दिया था वो फिल करके लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करें तो ये आपका डैशबोर्ड है। जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे आपको यहाँ पे दिख जाएगा। सर्विसेज के ऊपर क्लिक करें और जिस भी डोमेन नेम के ऊपर आपको अपने website को ऑनलाइन लेकर के आना है उसके एक्टिव बटन पर क्लिक करें। राइट हैंड साइड पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है log in to C panel, simply इसके ऊपर क्लिक करें तो ये आपका सी पैनल यानी कि कंट्रोल पैनल है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। DomainRacer के web hosting सर्वर्स में आपको हंड्रेड प्लस ऑप्शंस मिलते हैं चीज़ों पे डील करने के लिए। हो सकता है ये मिनिमाइज्ड हो, इसको आप मैक्सिमाइज ज़रूर करें। जैसे कि ईमेल्स को हैंडल करने के लिए बहुत सारे टूल्स हैं, जेट बैकअप के बहुत सारे टूल्स हैं, फाइल्स को हैंडल करने के बहुत सारे टूल्स हैं। ऐसे ही हर एक कैटेगरी के हिसाब से आपको बहुत सारे टूल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। हमें करंटली website को ऑनलाइन अपलोड करना है तो हम जाएंगे फाइल मैनेजर पे एंड यहाँ फाइल मैनेजर के ऊपर क्लिक करें। लेफ्ट हैंड साइड पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा public underscore H T M L, simply इसके ऊपर क्लिक करें और इस जगह पे आपको अपने website को अपलोड करना है। गूगल पे जाकर के आपको टाइप करना है डाउनलोड विनरार। इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करें, इसे इंस्टॉल करें, ये इसका आइकन है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसे यूज़ कर सकते हो। मेक श्योर इसको इंस्टॉल ज़रूर करें। इसके बाद आप आ जाओगे यहाँ पे, जो भी आपकी website की या फिर इस फॉर्म की जितनी भी फाइलें हैं उसको सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से जो अननेसेसरी फाइल है उसको रिमूव करें। मेरे केस में ये मुझे रिक्वायरमेंट नहीं है। आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और ऐड टू आर्काइव करना है। जिप फाइल क्रिएट करें, नाम जो मर्जी रखें एंड ओके के ऊपर क्लिक करें तो ये आपके website का एक बैकअप फाइल जनरेट हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ अपलोड के ऊपर क्लिक करें एंड यहाँ से इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप यहाँ पे ला सकते हो। ड्रैग एंड ड्रॉप काम ना करे तो सेलेक्ट के बटन के ऊपर क्लिक करके भी उस फाइल को आप सेलेक्ट कर सकते हो। एक बार ये अपलोड हो जाता है तो आप चाहें तो इस पेज को यहाँ से कट कर सकते हो। यहाँ पे आकर के इसको रीलोड करें, यहाँ पे अपनी फाइल को देख सकते हो। राइट क्लिक करें और सिंपली आपको इसको एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट फाइल पे क्लिक करें, क्लोज करें और अपने बैकअप फाइल को यहाँ से डिलीट करें, क्योंकि अब हमें इसकी रिक्वायरमेंट यहाँ पे नहीं है।
अब आपकी जो वेबसाइट है या फिर जो आपका फॉर्म है वो यहाँ पे ऑनलाइन आ चुका है। उसके अंदर आप डेटा को स्टोर भी करा सकते हो, डिस्प्ले भी करा सकते हो, सारा कुछ यहाँ पे परफॉर्म किया जा सकता है। इसके बाद जो भी डोमेन नेम आपने सेलेक्ट किया था सिंपली आपको न्यू टैब के अंदर उसको ओपन कर लेना है। आप चाहें तो इन टैब्स को यहाँ से कट कर सकते हो। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, ये वेबसाइट हमारा यहाँ पे ऑनलाइन आ चुका है। अब इसे पूरी दुनिया से कोई भी यहाँ पे चेक कर सकता है, एंट्रीज को पास कर सकता है और आप उसकी एंट्री को रिकॉर्ड करके फेच करा सकते हो। बहुत ही ईजी होता है यहाँ पे इन चीज़ों को परफॉर्म करना। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.